So hello everyone, and in this video I am going to talk about uh, how to wake up in the morning for board exam. तो BOARD EXAM बहुत सारे लोगों का आने वाला है, तो किस तरीके से वो सुबह में उठ सकते हैं, क्योंकि सुबह में उठ उठ करके पढ़ाई करने का जो फ़ायदा है वो अपना खुद का होता है, right. So let get started about that. And यहाँ पर हम कुछ पॉइंट डिस्कस भी करेंगे और वो पॉइंट आपके बायोलॉजिकल लेवल के भी आपके पॉइंट होंगे और आपका कुछ जो, क्योंकि सुबह में उठना एक स्किल के अंतर्गत आता है जिसको पर्सनल स्किल के अंतर्गत हम रखते हैं, राइट। सो जो सुबह में उठने की पूरी कहानी स्टार्ट होती है मेरे दोस्तों, वो स्टार्ट होती है हमारे स्लीप से, ठीक है। तो अगर अगर आप लोग स्टूडेंट हैं तो सबसे पहले टारगेट रखो कि छः से मिनिमम छः घंटे, छः से सात या फिर तकरीबन आठ घंटे का आपको नींद आपको लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एक थोड़ा सा क्लॉक बना देते हैं ताकि आपको इस तरीके से आपको अच्छा से पता चले। Three four five six seven eight, we have nine ten and eleven, right. तो देखो, सबसे पहला तुम्हें क्या करना है कि तुम अगर ग्यारह बजे भी अगर सोते हो तो ग्यारह बजे के बाद में, क्योंकि जैसे ही आप सोते हो उसी समय आपका नींद नहीं लग जाता है, राइट। जब तक जब तुम सोते हो तो उसके बाद में चालीस से पैंतालीस मिनट के बाद में ही जो जो है वो जा कर के तुम्हें नींद लगता है। तो तुम वो इस ड्यूरेशन को इंक्लूड ना करके जब भी तुम सो रहे हो, जैसे कि ग्यारह बजे सो रहे हो, तो तुम ऐसा ऐसा काउंट करो कि बारह बजे से एक बजे के बीच में तुम एक घंटे इसको मानो मानो, राइट। तो फिर तुम्हें कितने बजे उठना चाहिए? मैंने यहाँ पर लिखा छः से सात से आठ घंटे आपको सोना चाहिए, लेकिन छः घंटे से यार कम नहीं सोना चाहिए, क्योंकि दिमाग जो होता है वो जब हम लोग सोते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को अपने अंदर रिपेयर कर रहा होता है। तो एक घंटे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात बजे आप उठ सकते हो। तो अगर आप ग्यारह बजे सो रहे हो, सात बजे अगर आप अलार्म लगा रहे हो, that is well and good for you. छः बजे भी आप, छः बजे ना लगा करके आप सिक्स जो है वो थर्टी में आप उठने के बारे में आप कोशिश कर सकते हो। सो सुबह में उठने का जो लिंकिंग होता है वो हमारे स्लीप सिस्टम पर होता है, राइट। और जो स्लीप होना चाहिए कम से कम एक विद्यार्थी का छः से लेकर के आठ घंटे के बीच में होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप सात बजे उठते हैं तो यस, ये आपका सात घंटे के आसपास ये आपका आता है। जब भी आप सो रहे हैं, अगर ग्यारह बजे सो रहे हैं तो वहाँ से उस टाइम को आपको काउंट नहीं करना है, उसके एक घंटे बाद के समय से आपको काउंट करना है, क्योंकि इंसान को जो नींद लगती है वो एक घंटे कम से कम चालीस बीस पच्चीस मिनट के बाद में ही लगती है। अगर क्योंकि हम लोग विद्यार्थी हैं तो BOARD EXAM में ऐसा होता है, क्योंकि BOARD EXAM में ऐसा होता है कि हम लोग पूरे दिन भर अपने कमरे में बैठे हुए रहते हैं, तो इसलिए जो हमारा बॉडी है वो बॉडी काफ़ी ज़्यादा एक जगह पे बैठा रहता है, तो जो नींद का जो केमिकल होता है वो हमारे दिमाग में नहीं बन पाता, क्योंकि हम थकते नहीं हैं। तो इसीलिए अगर आप लोग अच्छा स्लीप लेना चाहते हो तो ये स्लीप आपके एक्सरसाइज पर भी आपका डिपेंड करता है। तो अब तुम्हें क्या करना है, सुबह में उठ करके थोड़ा सा कभी उठक बैठक ही कर लिया या फिर कभी रनिंग पर चले गए, तो ये थोड़ा छोटा छोटा जो है वो काम आपको करना चाहिए, तो आपके स्लीपिंग जो क्वालिटी है वो उसको इंक्रीज़ कर देगा। स्लीपिंग क्वालिटी जैसे ही आपका इंक्रीज़ होता है तो जो है वो आप WakeUp फिर सुबह में आप करते हो, राइट। अब सुबह में हम लोग उठते कैसे हैं? नॉर्मल वे में हम जब सोते हैं अपने साथ में, लेट सपोज ग्यारह बजे अगर मैं सो रहा हूँ तो अपने साथ में मैंने अपना मोबाइल रख लिया और फिर उसके बाद में उसमें अलार्म लगा दिया सात बजे के बाद में, उसके बाद में हम सात बजे उठते हैं। लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं होता। जब भी हम लोग सात बजे उठते हैं तो यहाँ पर एक जो चीज़ आ जाती है that is nothing but a transition phase, right. जब भी हम लोग सो जब भी हम लोग का अलार्म बजता है उस चीज़ को हम बोलते हैं that is a transition phase, right. उस ट्रांजिशन फेज आपका क्या बोलता है कि जैसे ही आपका अलार्म हमारे कानों के द्वारा सुनाई देता है, हमारा जो ब्रेन है वो ये एक्टिवेट करता है कि ये आपका सेफ नहीं है। हमारे जो दिमाग का सबसे जो हज़ारों साल से जो एक फितरत है, उस फि, उस फितरत में ये बोला जाता है कि हमारा जो ब्रेन है वो सेफ रहने के लिए चीज़ों को देखता रहता है। उसकी जो पहली प्रायोरिटी है वो हमें बचा करके रखना। तो जैसे ही अगर आपका मोबाइल में अगर आपने अलार्म लगाया हुआ है, सुबह सात बजे अगर आपका बजता है, तो वो सबसे पहले वो आपका ब्रेन ही तो सुनता है, और कौन सुनता है। और जैसे ही वो आपका ब्रेन सुना, इसने फिर ये जो आपका पूरा का पूरा जो ब्रेन सिस्टम है that is a called a fear response system. आपके दिमाग में जो फियर रिस्पॉन्स सिस्टम होता है वो आपका एक्टिवेट हो जाता है, राइट। फियर रिस्पॉन्स सिस्टम आपका क्या करता है जी? तो फियर रिस्पॉन्स सिस्टम ये ये वही सिस्टम है कि जब अगर आप शेर को देख करके या तो वहाँ से भागते हो या तो आप शेर का सामना करते हो। तो यहाँ पर जिस तरीके की फीलिंग्स होती है फियर रिस्पॉन्स सिस्टम में, ठीक वैसी तरीके की फीलिंग जब आपका सुबह में अलार्म बजता है तो इंसान को होती है, राइट। तो अब यहाँ पर अब आपको क्या करना चाहिए, तो ये जो ट्रांजिशन फेज़ होता है, जैसे ही आपका मोबाइल बजा, आपके दिमाग उस समय थोड़ा सा जग जाता है। तो हमारे जो WakeUp का जो सिस्टम होता है उसका ग्राफ होता है, हम अचानक जो है वो नहीं जग जाते हैं, हम वास्तविकता में धीरे धीरे जगते हैं। तो जैसे कि अगर आपका एक अलार्म बजा तो हम वहाँ पर थोड़ा सा 10 से 20 परसेंट ही कॉन्शियस हो पाते हैं। और ठीक उसी प्रकार से अगर आपको जगना है तो फिर आप एक आपने आपने तो अलार्म लगाया, फिर उसके बाद में 10 मिनट के बाद में फिर आप उसमें एक और अलार्म जोड़ देंगे, तो ये जो है वो आपका फिर परसेंटेज कॉन्शियस का आपका परसेंटेज बढ़ा देगा।
फिर उसके बाद में अगर आपने तीसरा अलार्म लगा दिया तो यस कॉन्शियस का लेवल डबल हो गया, और उसके बाद में अगर आप उठते हैं तो फिर आप उठ जाएंगे। लेकिन मेजॉरिटी में हम, हम जैसे, हम जैसे लोग क्या करते हैं, जैसे ही हमारा अलार्म बजा वैसे ही हमने अलार्म को ऑफ करके फिर हम स्लीप मोड में चले गए, और जैसे ही स्लीप मोड में चले गए फिर जो है ये अब स्लीप मोड में हम लोग चले गए और पता चला कि हम दो आवर जो है वो हम लोग का चला गया सिर्फ सोने में। तो सोने का जो भी काम है वो टाइम के रिस्पेक्ट में काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है अगर आप लोग का BOARD EXAM है या फिर कोई भी एग्ज़ाम है तो। तो ये जो ट्रांजिशन फेज़ होता है इसमें एक्चुअल में आपके दिमाग में जैसे ही आपका अलार्म बजता है उसमें आपका दिमाग में आपके बहुत ही कौतूहल मचा हुआ होता है और वहाँ पर आपके आता है thought system, right. Thought system में आपके अंदर क्या आवाज़ आती है और उस समय आप अपने थॉट्स को महसूस कर सकते हो। चूँकि हमारे ब्रेन का सबसे जो इम्पोर्टेंट काम होता है वो आपको सेफ रखना होता है। तो जैसे ही अलार्म बजा थोड़ा सा आपके दिमाग में चेंज हुआ। कोई भी चेंज दिमाग जब पहले एक्सेप्ट करता है तो उसको डाउट होता है कि या इसको करने में हमें फियर मिलेगा या तो हमें इसको डाउट, या फिर फियर या डाउट दोनों मिलने लगता है उसको। तो इसलिए वो अपने स्टेट को जो, जो भी, जैसे कि आप लेट सपोज छः से लेकर के पिछले सात घंटे से आप सो रहे हो, बेड पे पड़े हुए हो, तो that is nothing but your आपका वो कंफर्ट जोन है, राइट, कंफर्ट जोन है, राइट। और वो कंफर्ट जोन में आप एक्चुअल में सेफ फील कर रहे हो, और सेफ जो फील कर रहे हो वो आपके दिमाग के कारण फील कर रहे हो। और दिमाग का जो प्राइमरी वर्क है वो ये है कि आप सेफ फील करो। तो पिछले छः से सात घंटे से कंफर्ट जोन में हो, सेफ फील कर रहे हो, अचानक आपके मोबाइल में अलार्म बजता है तो आपका दिमाग उसमें अलर्ट मोड में चला जाता है। फिर वो आपका फियर रिस्पॉन्स सिस्टम एक्टिवेट कर देता है, आपके दिमाग का वो हिस्सा जो शेर देखने पर आप भागते हैं या तो आपसे उससे भिड़ जाते हैं। तो वहाँ पर जैसे ही वो चेंज आता है अलार्म, तो हमारा दिमाग जो होता है उसमें डिसीज़न लेना थोड़ी सी चालू कर देता है। लेकिन हम होते हैं एक्चुअल में नींद में ही, मात्र बीस प्रतिशत ही हमारा हिस्सा जो है वो एक्टिवेट हुआ रहता है। तो जैसे ही हम लोग इस स्टेट में आते हैं तो हमारा दिमाग जो है वो तर्क देने लगता है। और आप लोग हमेशा याद, अ, कोशिश करने के लिए या फिर आप इसको महसूस करके देखना, जैसे ही आपका दिमाग में अलार्म बजता है हमारा दिमाग हमें एक रिस्पॉन्स या फिर थॉट चलने लगता है। वो बोलता है कि थोड़ा सा, क्या बोलता है, थोड़ा सा और, ठीक है। ये थोड़ा सा और क्यों बोलता है? ये थोड़ा सा और वही सिस्टम है जो आपको बोलता है कि आपको अभी सेफ जोन में ही रहना चाहिए क्योंकि आप सेफ कंफर्टेबल फील कर रहे हो। अगर आप ये इस समय वीडियो देख रहे हो तो मैं यहाँ से मुझे आप लोग कमेंट ज़रा करके बताना कि आप अभी कैसा फील कर रहे हो।
आउट ऑफ टेन स्टूडेंट में से आठ स्टूडेंट ऐसे बोलेंगे कि हम अच्छा कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। यानी कि जो कंफर्टेबल फील करना है, जो सी एफ है, सी एफ मतलब कंफर्टेबल फील करना है, वो एक्चुअली डिपेंड करता है आपके स्टेट, स्टेट यानी अवस्था पर। अगर आप वीडियो देख रहे हो तो यानी कि आप कंफर्टेबल फील कर रहे हो। तो ठीक उसी तरीके से पिछले छः से सात घंटे में अगर आप सो रहे हो और अचानक अलार्म बजता है तो वहाँ पर चेंज होता है, चेंज के हिसाब से आपका फियर रिस्पॉन्स सिस्टम एक्टिवेट होता है और आप अनकंफर्टेबल फील करते हो। तो दिमाग आपको हर वो रिस्पॉन्स देता है जिसमें आप कंफर्टेबल फील करो। तो आपसे क्या बोलता है कि चलो यार थोड़ा सा हम लोग सो जाते हैं, और, और जहाँ पे सोया तो पता चला कि ये आप हर दिन जो है वो हर दिन आप इसी तरीके से कर रहे हो। बाद में पता चला कि आपने अलार्म लगाना ही छोड़ दिया। तो सुबह में जगना इस तरीके की आपके दिमाग के लेवल पर ये पूरा का पूरा गेम होता है जिसको आपको कंसीडर करना चाहिए, राइट। तब बात करते हैं आप सोल्यूशन क्या है, ठीक है जी, आखिर इसका सोल्यूशन क्या है। So if I am talking about a solution, so solution के बारे में सोल्यूशन जो होता है that is called a personal skill. इसको हम पर्सनल स्किल्स के अंडर हम लोग लेते हैं क्योंकि हर एक विद्यार्थी, हर एक पर्सन अपने तरीके से उसके अलग तरीके से उठने, खाने पीने का अलग तरीका होता है। तो अगर आपने स्लीप अगर अच्छा से ले लिया हुआ है एज ए स्टूडेंट और सुबह में अगर आप उठना चाहते हो, क्योंकि आपको पता है कि हर काम जो है वो टाइम कंज्यूम करता है, सुबह में उठेंगे तो ज़्यादा समय मिलेगा तो हम अपने पढ़ाई को दे पाएंगे और BOARD EXAM के लिए यही तो इम्पोर्टेंट है। तो सुबह में उठने के लिए क्या कर सकते हो? पहला जो सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन आपका यूनिवर्सल नहीं है, हो सकता है कि आप पर काम करे, क्योंकि मैंने बताया कि सुबह में उठने का ये पर्सनल स्किल्स होता है जो आपको खुद अपने लिए डेवलप करना पड़ता है अपने बॉडी की नीड के हिसाब से। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन यही है कि जब भी आप अलार्म लगा रहे हैं कोशिश करिए कि अपने से जो मोबाइल है उसको आप दूर रखें, बेड से कम से कम, कम से कम, या फिर आप दूसरे कमरे में रख दीजिए या फिर अपने टेबल पे। मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे ही आपका अलार्म बज, बजता है, ठीक है, दिमाग आपको वहाँ पे थॉट्स यानी कि थॉट्स चलने लगता है और थॉट्स में आपका जो है वो दिमाग बोलता है कि थोड़ा सा और सो जाए। इस चीज़ को अगर आपको काटना है तो इसमें आपको अपने मोबाइल जो है वो बेड से ज़्यादा दूर पर रखना है। और जैसे ही आपका मोबाइल अलार्म बजा और जैसे ही आप अगर अपने पैरों पर अपने आप चलना कोशिश करा तो दिमाग में वहाँ पर जो डायरेक्ट जो आपका WakeUp सिस्टम होता है, डायरेक्ट कुछ एक्स एक्सपोनेंशियल होता है। यहाँ पर इस पोजीशन पे आपका अलार्म बजा और दूसरे पोजीशन पे आपने जो है वॉक कर दिया, और जैसे ही आपने चला दिमाग आपका काफ़ी ज़्यादा पिछले से ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है, राइट। तो पहले सोल्यूशन में मोबाइल को हमेशा दूर रखना है। दूसरा सोल्यूशन में इतना दूर पे रखना है कि आप थोड़ा सा चल सको, पाँच से दस कदम चल सको। पाँच से दस कदम जाने के बाद में मोबाइल को तुरंत ऑफ करिए और अपने रूम को जो है वो लीव कर जाइए, छोड़ दीजिए और बाहर टहलना चालू कर दीजिए। अगर आपके पास में कोई गलियारा है तो वहाँ पर कोशिश करिए कि आप वहाँ पर थोड़ा सा जो है वो टहल लीजिए और कम से कम अगले चार मिनट तक, ज़्यादा नहीं, चार मिनट तक टहलने की आप कोशिश करिए। और यहाँ पे ये जो चार मिनट होता है यही काफ़ी ज़्यादा क्रुशियल होता है। अलार्म बजने से लेकर के जो चार मिनट का जो आपका टाइम फ्रेम होता है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। इसमें अगर आपने दिमाग को अगर ट्रिक अगर अगर आपने हैक कर दिया तो आप सुबह में उठने की हैबिट बना लेंगे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो सुबह में उनकी ऑटोमेटिक हैबिट बन जाती है। तो ऑटोमेटिक हैबिट क्या होती है? कोई भी काम अगर आप फ्रिक्वेंट वे में अगले 20 से 21 दिनों तक करते हैं तो वो काम ऑटोमेटिक हो जाती है, आपको उसमें ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वही ऑटोमेटिक कार्य को हम हैबिट बोलते हैं। तो सुबह में अगर आप पिछले तीन से चार महीने से अगर आप नॉर्मल वे में सुबह में नहीं उठ रहे हैं तो आपको कंसीडर करना पड़ेगा कि आप अचानक एक दिन में आप नहीं उठ जाओगे। इसके लिए कम से कम पाँच से पंद्रह दिन लगेंगे हैबिट को डेवलप करने में, और जब तक हैबिट डेवलप नहीं हो जाता आपको इसी काम को जो है वो रिपीट करने की ज़रूरत है। सुबह में उठिए, जैसे ही अलार्म बजे बेड छोड़िए और बेड छोड़ने के बाद में थोड़े से चार पाँच मिनट तक आप टहल लीजिए और आपको यकीन आप रखिए कि हाँ आप जो है वो उठ जाएंगे। और जैसे ही चार मिनट आपने पाँच मिनट आपने उठा, जाके पानी वानी पी करके जो भी आपका आगे का जो प्रोसेस होता है आप करिए। और उसके बाद में बेड पर उठने के बाद में कोशिश करिए कि जो आपका बेड है उसको आप ऐसा कर दो कि आप फिर वहाँ पर जा कर के आप पढ़ाई ना कर सको। तो सुबह में उठना है तो अगर सुबह में तुम्हें उठना है तो तुम्हें अपने दिमाग के साथ में ये जो है वो गेम तुम्हें खेलना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हें अपना टाइम BOARD EXAM के सब्जेक्ट को ज़्यादा देना होगा। तो ये जो है वो सोल्यूशन आपका एक हो गया, जिसमें हमेशा मोबाइल दूर रखिए, जैसे ही अलार्म आपका रिंग करता है वहाँ पे वॉक करिए, वॉक करके जा कर के मोबाइल को बंद करिए, मोबाइल को बंद करने के बाद में रूम को छोड़िए, बरामदे में टहलिए, कहीं पर भी कंटिन्यूटी में ये काम आप करते रहिए। अगले चार से पाँच मिनट में अगर आपने करिए तो ये जो चार मिनट का जो टाइम फ्रेम होगा ये बहुत ही हल्का सा अनकंफर्टेबल फील कराने वाला टाइम होता है।
क्योंकि दिमाग को अचानक उठा हुआ होता है। तो जब भी हम लोग कोई एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते हैं, पिछले छः से आठ घंटे से सोए हुए थे किसी दूसरे स्टेट में, यानी कौन से स्टेट, यानी कि जगना, जगना जो है वो WakeUp स्टेट है। तो WakeUp स्टेट में अगर आप लोग जा रहे हो तो ये जो चार मिनट का आपका जो टाइम होता है, इसमें आप बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करोगे, जो कि आपका नेचुरल होता है, जिसको आपको एक्सेप्ट करके रखना होगा कि ये चार मिनट में यार अनकंफर्टेबल फील करने वाला हूँ। उसके बाद में अगर जग जग गया तो हिस्ट्री, मैथमेटिक्स, इंग्लिश सारा सब्जेक्ट यार मैं याद कर पाऊँगा। तो ये जो अनकंफर्टेबल वाली चीज़ है ये बस चार से पाँच मिनट होती है। एक बार अगर आप जग जाते हैं, लेट सपोज अब आपके पास में आठ ए एम हो चुका है, उस समय अगर आप अपने आप को फील करेंगे तो वास्तविकता में आप तो जगे हुए हैं, लेकिन उस समय भी आप कंफर्टेबल फील करेंगे। तो दिमाग आपका इस तरीके से काम करता है। ये जो है वो आपका सोल्यूशन नंबर एक है। दूसरा जो सोल्यूशन होता है वो आपका पर्सनल लेवल का आपका सोल्यूशन है, राइट। तो सोल्यूशन आपका टू हो गया। इस सोल्यूशन में आपका क्या आपका होना है, जैसे ही मोबाइल बजे, अलार्म आपका जैसे ही आपका बजता है, उसी समय आप अपने बेड पर उठ करके बैठ जाइए, ठीक है। सीधा चुपचाप से आप बैठ जाइए और दिमाग में एक से लेकर के सौ के बीच में आपको काउंटिंग करना है। मोबाइल को अभी बंद नहीं करना है, मोबाइल के अलार्म को आपको बजते रहना देना है। एक से लेकर के सौ के बीच में आपको काउंट करना है और जैसे ही आप अगर काउंट कर लेते हैं सौ तक, तब उसके बाद में जा कर के मोबाइल को बंद करिए। लेकिन जो चलने वाला सिस्टम है वो चलने वाला सिस्टम सब में कॉमन होने वाला है। तो स्लीप और जैसे ही आपका अलार्म बजा, राइट, इस अलार्म के बाद की जो कहानी है वही है कि चार से पाँच मिनट अनकंफर्टेबल फील करना पड़ेगा, लेकिन आप जग जाएंगे। और इसी चीज़ को अगले पंद्रह से सोलह दिन तक रिपीट कर देंगे तो फिर वो ऑटोमेटिक होकर के आपके वो हैबिट में बन जाएगा। और जैसे ही वो हैबिट में आपका बना, आप ऑटोमेटिक सात बजे उठने लगेंगे, ठीक है। ऑटोमेटिक सारी जो चीज़ें हो जाएंगी। तो फिर आपको इतना जो आप लिपा पोती कर रहे थे कि सुबह में हमें उठ करके चलना है, वो करने की ज़रूरत है, ऑटोमेटिक आप उठना फिर चालू कर दोगे। तो आपका उठने का तरीका क्या है आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। आज के इस वीडियो में इतना ही। आप लोग ने मुझे इतना समय दिया, thank you so much and good bye.